तो गाइस जिस चीज़ का इंतजार था वो घड़ी आ चुकी है। किस चीज़ का? Sent up exam. Sent up exam जिन भी बच्चों का है, पहले तो उनको ऑल द बेस्ट है, ठीक है। इंटर की सेंटअप परीक्षा कल से होगी, तेरह लाख परीक्षार्थी शामिल होंगे। कितने लाख? देख रहे हो बच्चों, तेरह लाख स्टूडेंट, तेरह लाख स्टूडेंट, ठीक है, शामिल होंगे। अब मतलब यहाँ से थोड़ा पढ़ते हैं, बिहार विद्यालय, ये ठीक है, दैनिक भास्कर पटना का न्यूज है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने मैट्रिक व इंटर की सेंटअप परीक्षा की तिथि पहले ही जारी कर दी। आपको पहले से पता है, घोषित तिथि के अनुसार ग्यारह नवंबर से इंटरमीडिएट और 18 नवंबर तक चलेगी परीक्षा, ठीक है। वहीं अगर मैट्रिक की बात करें 19 नवंबर से 22 नवंबर तक, दोनों का डेट अलग अलग इसलिए है, थोड़ा सा लोड ना पड़े, आराम से परीक्षा हो जाए, ठीक है। टीचर मान लो अगर देखोगे सरकारी टीचर भी उतना ही है, ऐसा है नहीं कि बहुत सारा टीचर है उतना ही सबको कराना है। तो ये 11 से आपको इंटर का, ठीक है, और 19 से आपको मिलेगा मैट्रिक का पेपर। तो भैया हम तो यही कहेंगे, अभी आप लोग जस्ट वेल क्लासेस पे जुड़ के जो भी चीज़ें हैं, वन शॉर्ट वीडियोज हैं, उसको जल्दी से पढ़ जाइए, ठीक है, और अपने सेंटअप की तैयारी को बहुत बढ़िया कीजिए। तेरह लाख बच्चे, समझ रहे हैं, तेरह लाख बच्चे कल, इसमें सिर्फ इंटर वाले, तेरह लाख सिर्फ इंटर वाले, क्योंकि अगर हम ओवरऑल आपका इंटर और क्या कहते हैं आ, इंटरमीडिएट और मैट्रिक का मिलाएंगे तो सत्ताईस लाख के आसपास हो जाएंगे। अगर पूरे मतलब इंडिया में माना जाए तो पहले नंबर पे तो खैर आपका उत्तर प्रदेश है, ठीक है, वहाँ ज़्यादा बच्चे पढ़ते हैं, और बिहार भी कम नहीं है, सत्ताईस लाख मैट्रिक और इंटर का मिलाने के बाद। तो बच्चों सभी को ऑल द बेस्ट, भर भर के सभी बच्चे उम्मीद करते हैं कि हमारा शिक्षक जो है हमें आशीर्वाद देगा, तो बिल्कुल आशीर्वाद है। आप चाँप के आइए, एकदम तड़ीपार हैं, घबराने की जरूरत नहीं है। जो एक आध चैप्टर आपने नहीं पढ़ा उससे डरने की जरूरत नहीं, लेकिन जो आपने पढ़ा, हमने तो बहुत सारे क्वेश्चन भी करवाए और आज शाम को दो घंटे का मैराथन भी लेके आएंगे, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, एकदम चाँप के काम करिए, ठीक है। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिए, मस्त रहिए। अब वीडियो आप लाइक कर लीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा अपने सभी दोस्तों को। देखो अब आपका प्रैक्टिकल एग्जाम तेईस नवंबर को होगी, तेईस नवंबर को प्रैक्टिकल एग्जाम मैट्रिक की होगी, ठीक है। यहाँ लिखा जारी कार्यक्रम कार्यक्रम के अनुसार मैट्रिक की प्रायोगिक परीक्षा तेरह नवंबर को होगी। परीक्षा समिति ने रिजल्ट दो दिसंबर को जिला शिक्षा कार्यालय में जमा करने के लिए निर्देश दिए। वहीं इंटरमीडिएट की प्रायोगिक परीक्षा उन्नीस से इक्कीस नवंबर तक जारी ली जाएगी, ठीक है भाई। और याद रखना इसमें वही बच्चे शामिल होंगे जिसमें पचहत्तर परसेंट अटेंडेंस सबका होगा, कोई दिक्कत नहीं है, सबका होगा, ठीक है। पचहत्तर परसेंट अटेंडेंस का दिक्कत नहीं है, सब लोग का हो जाएगा, ठीक है।
ओके, ठीक है। तो थैंक यू सो मच। जो भी बच्चे हमसे अभी तक नहीं जुड़ पाए, प्रचार नहीं कर रहे हैं आपके फ़ायदे के लिए, आप हमारे इस नंबर पे कॉल करके जुड़ जाइए। मैं रिक विकास सर आपका स्वागत करता हूं जस्ट वेल क्लासेस पे, ठीक है। और क्या कहते हैं उसको, ठीक है, ये हो गया। आप ऐप से भी हमारे जुड़ सकते हैं, तो डरने की बात नहीं है। देखिए जो पढ़ाया गया वहीं से आएगा, कहीं अलग से नहीं आएगा, ठीक है। अभी तो हमारे पेपर पूरे एग्जाम में जब मंथली एग्जाम चल रहे हैं उसमें फंसे बच्चों का कमेंट्स आया तो मैं दिखाता नहीं हूँ, बहुत अच्छा लगता है जब ऐसे कमेंट्स आते हैं। थैंक यू सो मच। ऐसे ही प्यार और सपोर्ट अपना बनाए रखिए दिल से। वैसे भी ऐसे भी अपने माता पिता को मेरा प्रणाम दीजिएगा। हम आशीर्वाद दे दिए, अपने माता पिता के भी आशीर्वाद लेके जाइएगा आप लोग, ठीक है। Bye bye.